नमस्ते दोस्तों अनीस इनपो चैनल में आपका स्वागत है आज की वीडियो में हम लुना जीटी 25 बाई 22 के लोड चार्ट के बारे में बताएंगे यह 25 टन का मोबाईल क्रेन है चलिए फिर वीडियो की शुरुआत करते हैं और आपको उदारण के साथ हम लोड चार्ट के बारे में बताएंगे जिससे आपको पूरी जनकारी हो सके यह देखिए 9.4, 12.4 मीटर, 15.5 मीटर यह बूम लेंद की लाइन दी हुई है और यह जो 3, 4, 5, 6 यह जो लाइन दी हुई है यह रेडियस की लाइन है इसका जो बेस बूम है वह 9.4 मीटर का है और यह जो बूम लेंद की यह जो लाइन है इसमें सबसे पहले वाला बेस बूम होता है जिसे में बूम भी कहते हैं कोई भी मोबाइल क्रेन अपने बेस बूम और 3 मीटर रेडियस पर अपनी छमता के अनुसार अपने वजन के बराबर वजन उठा सकता है जैसे यह 25 टन की मोबाइल क्रेन है तो यह 3 मीटर रेडियस पर 25,000 केजी अरथात 25 टन वजन उठा सकता है यदि हम जैसे यहां देखिए 15.5 मीटर यह बूम का सेक्षन है अगर इससे 0.1 भी ज्यादा निकालेंगे जैसे 15.6 हो जाएगा तब हम इसको 18.6 मीटर वाले बूम लेंद के सेक्षन में इसकी लोड की छमता को देखेंगे अरथात अगर 0.1 भी अगर बूम अधिक निकलेगा तो हम उसके अगले वाले बूम सेक्षन में इसकी छमता को देखेंगे अब आपको हम उदारण के द्वारा इसको पूरा समझाते हैं जैसे उदारण के लिए हम 18.6 मीटर बूम सेक्षन और 6 मीटर रेडियस ले लेते हैं 6 मीटर रेडियस और 18.6 मीटर बूम सेक्षन पर या 11750 केजी अर्थात 11.7 टन वजन उठा सकता है लेकिन अगर 18.6 से 0.1 भी अर्थात 18.7 भी हो जाएगा या 19 मीटर भी हो जाएगा बूम सेक्षन तब हम अगले वाले बूम सेक्षन में 21.7 वाले में देखेंगे तब हम या जो 6 मीटर रेडियस की लाइन आ रही है उसको अगले सेक्षन में देखेंगे अर्थात तब या 10,500 केजी अर्था साड़े 10 टन वजन उठाएगा अर्थात इसका वजन उठाने की छमता कम हो जाएगी एक और उदारा लेते हैं जैसे 24.7 मीटर बूम सेक्षन और 7 मीटर रेडियस को ले लेते हैं यहां पर देखिए 24.7 मीटर बूम सेक्षन में यह 7,900 केजी वजन उठा रहा है लेकिन अगर यही बूम सेक्षन 24.7 से 0.1 भी अधिक हो जाएगा तो हम 27.8 मीटर बूम सेक्षन वाले में देखेंगे की यह कितना वजन उठा रहा है जैसे यह इसमें 6,600 केजी उठाएगा इसका मतलब यह है कि जैसे जैसे बूम बढ़ता जाएगा वैसे वैसे लोड उठाने की छमता कम होती जाएगी और जैसे जैसे यह रेडियस घटता जाएगा वैसे वैसे इसके लोड उठाने की छमता बढ़ती जाएगी आई होप कि यह वीडियो आपको अच्छी लगी होगी यदि यह वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सस्क्राइब करें और कोई और वीडियो चाहिए तो कमेंट बाक्स में कमेंट कर सकते हैं मैंने आपको देखिए 75% बूम निकालने पर बताया है इस प्रकार से ही आप 85% पर भी देख सकते हैं कि हमारी कितनी चमता बन रही है